न्यूजिलेंड और इंग्लेंड के बीच चल रही टेस्टे सीरीज में पहला मुकाबला ड्रॉ में खतम होने के बाद अब इंग्लेंड की टीम को एक और तगड़ा जटका लगा है दरसल अपने डेब्यू मुकाबले में भेतरिन परदर्शन दिखाने वाले ओली रॉबिंसन को इंग्लिश किर्केट बोर्ड ने अंतराष्टे किर्केट से सिस्पेंड कर दिया है जिससे वो अब सिरीज के बचे हुए एक मुकाबले में भाग नहीं ले पाएंगे इसी भी ने ओली रॉबिंसन पर ये कारवाई उनके कुछ पुराने ट्विट्स के कारण की है जो काफी अशलील और नसल भेती थे और इसी के चलते उन्हें जाच समाप्त होने तक अंतराष्टे किर्केट से निलंबित कर दिया गया है बता दे रॉबिंसन ने इस मामले को लेकर प्रेस के सामने माफी भी मागी है ओली ने न्यूजिलेंड के खिलाफ अपने डेब्य मुकाबले की पहली पारी में चार विकेट जबकि दूसरी पारी में तीन विकेट जटके और बल्ले बाजी करते समय भी उनकी बल्ले से 42 निकले और अब इंग्लेंड को अगले मुकाबले को जीतने के लिए ओली का विकल्प ढूनना ही होगा जब स्ट स्ट लोमे पारी मुका रेफले मुकाबले की आई साथondere क凌 आउके